नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त चंदन सिंह फिर से आज एक बार नई वीडियो के साथ आपके अपने favourite channel CS Technical पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी पेरेंट्स को पता होगा कि अभी केंद्रीय विद्यालय स्कूल में क्लास वन में एडमिशन का प्रोसेस चल रहा है, एक एक करके सभी लॉटरी लिस्ट भी आ रही हैं। तो फर्स्ट लॉटरी लिस्ट बीस तारीख को आ गया था, Second Lottery List जो अट्ठाईस तारीख को आया है, तो बहुत सारे पेरेंट्स को लॉटरी लिस्ट चेक करना नहीं आ रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करेंगे। ऑलरेडी मैंने इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना रखा है, लेकिन अभी मैं आज आपको दिखाऊंगा कि कैसे आपने अपने बच्चे का लॉटरी लिस्ट चेक करना है घर बैठे बैठे, ठीक है। तो इससे पहले कि मैं आपको आगे का प्रोसेस बताऊं, अगर अभी तक आपने CS Technical को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको लगातार नए नए वीडियोस मिलेंगे केंद्रीय विद्यालय स्कूल में एडमिशन को लेकर के। और साथ ही साथ आप इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा, जिससे कि आपको टाइम टाइम पर अपडेट्स मिलते रहेंगे, ठीक है। और चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। अभी मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूँ। सबसे पहले जो तरीका है घर बैठे बैठे लॉटरी लिस्ट चेक करने का, कैसे चेक करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद दो और तरीके भी आपको बताऊंगा। तो चलिए स्क्रीन पे चलते हैं। तो दोस्तों देखिए, सिंपल सा प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आपने क्या करना है, गूगल पे चले जाना है, समझ रहे हैं। गूगल पर जाने के बाद आपने यहाँ पे सर्च पे टाइप करना है उस केंद्रीय विद्यालय स्कूल का नाम जिस स्कूल में आपने अपने बच्चे के एडमिशन के लिए अप्लाई किया था। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे के वी वन और टू भी ले सकता हूँ, लेकिन बहुत सारे पेरेंट्स बोले थे सर किसी और स्कूल का भी एग्जाम्पल दिया कीजिए, तो आज हम बात करेंगे के वी इटावा के बारे में, ठीक है। तो आपने यहाँ पे टाइप कर लेना है के वी इटावा, ठीक है। इस तरह सर्च किया तो देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह से आपके स्कूल का भी नाम आएगा। जैसे यहाँ पे केंद्रीय विद्यालय इटावा आ गया, इसी तरह से आपके स्कूल का नाम आएगा। और नीचे आप देखेंगे यहाँ पे अनाउंसमेंट लिखा हुआ है, एडमिशन डिटेल लिखा हुआ है। तो आप चाहें तो यहाँ पर इस पर भी आप क्लिक करके चेक कर सकते हैं, और चाहें तो अनाउंसमेंट पे आप क्लिक करके डायरेक्ट उस पेज पे पहुंच जाएंगे जहां पर ये लिस्टें सभी आती हैं। जैसे ये देखिए अनाउंसमेंट आ गया यहाँ पर। तो यहाँ पर आएंगे तो देखिए यहाँ पर केंद्रीय विद्यालय इटावा ने अट्ठाईस तारीख को Second Lottery List जारी किया था। आप देख रहे हैं यहाँ पर Second Lottery List जारी किया था और उनतीस तारीख को ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को फर्स्ट मतलब थर्ड प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट जारी किया था। तो पहले मैं आपको ये अट्ठाईस तारीख वाला दिखा देता हूँ एग्जाम एग्जाम्पल के लिए। मैंने इसको यहाँ पे क्लिक किया और इसको डाउनलोड कर लिया, ठीक है। डाउनलोड होने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन देगा ओपन करने का, तो मैंने पीडीएफ वाले में ओपन कर लिया, ठीक है। पीडीएफ वाले में ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं लिस्टें आ गई हैं, किस किस कोटा और किस किस कैटेगरी की आई हैं, आप यहाँ पे ऐसे चेक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए आरटी कोटे की सबसे ऊपर लिखा हुई है वेटिंग लिस्ट आरटी कैंडिडेट्स की, ठीक है, क्लास वन के लिए दो बच्चों के नाम आए आरटी कोटे से। उसके बाद दूसरी लिस्ट है डीए ओबीसी वालों का वेटिंग लिस्ट जो था उनका आया है, यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद अगली लिस्ट जो है कैटेगरी वन की है, ये देख सकते हैं कैटेगरी वन कैंडिडेट्स, ठीक है। तो Second Lottery List जो के वी इटावा की आई थी वो आई थी इन बच्चों की। बहुत सारे पेरेंट्स बोल रहे थे कि सर वेटिंग लिस्ट वाला जो सीक्वेंस था या लिस्ट था वो अपलोड नहीं किया है। तो देखिए अगर आपको वो वेटिंग लिस्ट वाला सीक्वेंस देखने को नहीं मिल रहा है तो आप स्कूल से कांटेक्ट कर लीजिए, स्कूल के नोटिस बोर्ड पे देख लीजिए, मे भी शायद वहाँ पर लगा हो, ठीक है। उसके बाद जो थर्ड प्रोविजनल लिस्ट आई है वो भी मैं आपको एक बार ओपन करके दिखा देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। ये मैंने क्लिक किया और ये डाउनलोड हो गया, यहाँ पे ओपन का ऑप्शन है, मैंने ओपन कर दिया।
उसके बाद देखिए यहाँ पर कैटेगरी वन, कैटेगरी वन वाले बच्चों का जो वेटिंग था उनके लिए यहाँ पर थर्ड प्रोविजनल लिस्ट आया है। जैसा कि आपको पता होगा सबसे पहले प्रायोरिटी दी जाती है कैटेगरी वन वालों को, उसके बाद जो है अदर कोटा और कैटेगरी का नंबर पड़ता है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी बता रखा है। तो कैटेगरी वन के लिए थर्ड प्रोविजनल लिस्ट जारी की गई है। तो इस तरह से आप घर बैठे चेक कर सकते हैं थर्ड लॉटरी लिस्ट, ठीक है। और इसके नीचे यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन भी लिखे हैं कि कितने तारीख, कितने बजे आपने आकर के डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाने हैं, कितने तारीख मतलब कितने बजे आपने रिपोर्ट करना है स्कूल में, ये सब लिखा हुआ है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की स्टूडियो में जो मैंने आपको ये प्रोसेस दिखाया समझ में आ गया होगा और आप भी आप घर बैठे बैठे अपने बच्चे का Second Lottery List में नाम चेक कर सकते हैं। इसके बाद बात करेंगे हम दूसरे तरीके की और तीसरे तरीके की। तो जो दूसरा तरीका है वो ये है कि आप स्कूल जाइए, स्कूल के नोटिस बोर्ड को देखिए। अगर स्कूल के ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको नोटिस नहीं मिला है तो आप स्कूल के नोटिस बोर्ड पर जाकर के चेक कर सकते हैं। तीसरा तरीका यह है कि ना तो आपको स्कूल के ऑफिशियल वेबसाइट पर लिस्ट देखने को मिला है, ना आपको स्कूल के नोटिस बोर्ड पर आपके बच्चे का नाम और लिस्ट देखने को मिल रहा है। तो इस कंडीशन में आपको स्कूल के स्टाफ से कांटेक्ट करना है। जो भी वहाँ पे स्टाफ होगा आप उनसे बात कीजिए कि हमारे बच्चे का लॉटरी लिस्ट में नाम क्यों नहीं है या Second Lottery List आपने क्यों नहीं लगाई है, तब वो आपको रीज़न बताएंगे कि क्या रीज़न है जिस कारण कि अभी तक Second Lottery List नहीं लगाए। बहुत सारे केंद्रीय विद्यालय स्कूलों में ऐसा ही बोला गया था कि एक या दो तारीख को भी Second Lottery List आएगी। हमारे यहाँ पे मतलब अट्ठाईस तारीख को लिस्ट नहीं लग रही, एक या दो तारीख को आएगी, तो ऐसा भी हुआ है। तो मेरी तरफ से आप सभी पेरेंट्स को ऑल द बेस्ट. और लास्ट में एक और बात बताना चाहूँगा कि जिन बच्चों का कैटेगरी मतलब लॉटरी लिस्ट वन में नाम आया था और उनको अभी फ़िलहाल में पता चला, तो प्लीज़ आप अभी भी जाइए स्कूल में पता कीजिए कि क्या आपके बच्चे का अभी एडमिशन लेंगे या नहीं लेंगे, डॉक्यूमेंट सारे वेरीफाई करेंगे कि नहीं करेंगे। और जिन्होंने अभी तक चेक नहीं किया कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने सिर्फ प्री सफल वाली लिस्ट को देख करके उन्होंने ये सोच लिया कि आपके मतलब उनके बच्चे का एडमिशन लिस्ट में नाम नहीं आया। लाइक किसी बच्चे का वो अगर नाम लिखा है लाइक प्रकाश कुमार, ठीक है, तो उसके आगे लिखा है एन ए, तो ये सोच लेते हैं कि उनके बच्चे का ना मतलब एडमिशन लिस्ट में नाम नहीं आया इसलिए वहाँ पे एन ए लिखा है। तो ऐसा नहीं है। आप सभी पेरेंट्स जिन्होंने अभी तक चेक नहीं किया कर लीजिएगा। लॉटरी लिस्ट वन कैसे चेक करना ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स के पास शेयर भी कीजिएगा, ताकि जो पेरेंट्स अपने बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय स्कूल में कराना चाहते हैं उन सबको भी मेरे चैनल के माध्यम से आसान शब्दों में, आसान भाषा में समझने को मिल सकता है कि कैसे अपने बच्चे के एडमिशन के लिए प्रिपरेशन करनी है या एडमिशन के लिए कैसे अप्लाई करना है। और CS Technical को Subscribe कर लीजिए और टेलीग्राम इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। और आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।